हेलो दोस्टों कैसे हैं आप सब आज हम आपके साथ शेर करने जा रहे हैं आलू के पापड आलू के पापड होते हैं जो बहुत ही जड़ा क्रिस्पी और टेस्थी बनते हैं और यहां पे मैंने बहुत सारे आलू के पापड बनाए हैं और यह देखे कितने अच्छे दिखने में ये पापड बनकर ready हुए हैं और ये बिल्कुल फटे नहीं है कहीं से तूटे नहीं है बिल्कुल perfect वाले पापड बनकर तयार हुए हैं मैं आपके साथ एक बहुत ही easy और tasty पापड बनाने की recipe share करने जा रही हूँ जिसे बनाना बहुत ज्यादा असान है तो चलिए इसे ब ग्रेट कर लेना है इसको बिल्कुल बारी greater से great करना है इसके अंदर कोई भी गुठली नहीं रहनी चाहिए अगर आप मैश करना चाहते हैं तो बिल्कुल अच्छी तरह मैश कीजिएगा जैसे कि इसकी गुठलीयां होती है आलू की वह बिल्कुल ना रहे और इसका हमने ब कर लिया है अब इसके अंदर थोड़े से मसाले डालेंगे तो मसाले हम यहां पे कौन-कौन से डाल रहे हैं वह आप ध्यान से देख लीजिएगा यहां पे हम डाल लेते हैं अजवाइन होती है वह टेस्ट को बढ़ा देती है और डाइजेशन का काम भी अच्छा करती है आ यहां पे इसके अंदर डालेंगे अब हम नमक नमक आप इसके अंदर बहुत ज्यादा अमा डालिएगा आधा चमच ही लगना है अगर ज्यादा डाला तो इसमें कड़वा बना जाता है यहां पे इसके अंदर थोड़ा सा धनिया डाल लेते हैं धनिया आप वाइड करना च बन चुका है आप अपने हाथों में हलका सा ओयल लगा ये और नीम्बू के अकार के छोटे-छोटे बॉल्स बना लीजिए सारे बॉल्स अगर आप एक वार रेडी करके रख लोगे तो फटा-फट से दो से तीन लोग आपके घर में होंगे पापड फटा-फट बन जाते हैं सो पापड सिर्फ पांच मिनट में बनकर रेडी हो जाते हैं यहां पर शीट लीजिए शीट के उपर सोड़ा सा ओयल लगा लीजिए तांकि जो डो है हमारा ये चिपके ना बिल्कुल भी और इसके उपर हम ये वाली एक बॉर्ड रख लेते हैं और शीट को हमने उपर से पल्टी कर लेना है इसको शीट को डबल कर लेना है इस तरह है डबल करके हम इसके उपर कोई भी प्लेट या फिर कोई बड़े साइस की कटोरी हो उससे हम इसको दबा देंगे और ये फिर पापड हमारा बन जाएगा बहुत ही असान ये तरीका है पापड बनाने का ये प् लीजिए और यह अच्छी तरह फैल जाएगा तो इसका साइज मैंने थोड़ा सा बढ़ा दिया है क्योंकि सूखने के बाद जो यह पापड़ होते हैं वो थोड़े छोटे हो जाती है तो लीजिए यह पापड़ हमारा बंकर तैयार हो गया है इसे हम दूसरी शीट पे निका से तो आप पापड़ को दुबारा से दवा दीजिए और यह जो शीट है यह फिर निकल जाएगी यह थोड़ा सा मैंने पतला कर दिया है अगर आप थोड़ा सा मोटा करना चाहे तो कर सकते हैं तो लीजिए एक पापड़ हमारा तैयार है अब दूसरी शीट के उपर मैंने इसको पल्टी कर दिया है और एक पर हम थोड़ा सा प्रेस करेंगे और यह शीट हमारी इस तरह निकल जाएगी लिजिए एक पापड़ हमारा रेडी है इसी तरह हम दूसरी शीट के उपर सारे पापड़ मना कर डाल देंगे अगर आप डारेक्ली इसी शीट के उपर भी ब प्रेस कर देंगे और प्रेट के बाद प्रेस करने के बाद आपने हाथों से थोड़ा सा इसको दबाना है ताकि इसमें जो कहीं भी बीच में मोटा रह जाए वो फ्लैट हो जाए अच्छी तरह तो लिजिए यह पापड़ भी हमारा अच्छी तरह हम इसकी उपर का शीट बेधिवरला पापड निकाल देंगी और हमारी में सीट है जिसको हमने धूप में ढालने है सुखने के लिए उसके उपर रखकर इसको उतार लेते है इसी तरह हमने दो दिन की धूप में सूख जाएंगे कई बार ऐसा होता है कि वेदर खराब होता है तो दो दिन की धूप लग जाएगी और आप इसे पंखे के नीचे भी सूखा सकते हैं अगर धूप नहीं है आप पंखे के नीचे डाल दीचे तो ये सूख जाएंगे आप देखे बिल्कुल गोल और पॉर्फेक्ट पापड़ हमारे बनकर रेडी हो गए हैं साइज आप छोटा या बड़ा अपनी मर्जी से कर सकते हैं तो चलिए अब हम इन्हें सुखने के लिए रख देते हैं इसे पापड़ हमारे सूख चुके हैं दो दिन की दूप में ये परफेक्ट रेडी हो गए हैं यहां पे इनका साइज आप देखे बिल्कुल परफेक्ट है और ये कहीं से टूटे भी नहीं हैं और ये बिल्कुल क्रिस्पी हो चुके हैं आप इने स्टोर करके रख सकते हैं साल भर तक भी आप इसे एर टाइड कंटेनर में डाल कर रख लीजे ये खराब नहीं होंगे अब हम इने फ्राइ करते हैं फ्राइ करने के लिए ओयल में गरम होने के लिए रख दिया है अब इसके अंदर पापड को डालेंगे थोड़ा सा दवाएंगे और लीजे ये पापड हमारा तयार है इसको हमने बहुत ज़्यादा फ्राइ नहीं करना है अगर हम ज़्यादा फ्राइ करते हैं तो पापड करवा हो सकता है यह पॉपड बहुत ज़्यादा नहीं पूलते हैं लेकिन है प्रिस्प भी बहुत होते हैं इसे तरह आपने जितने पॉपड आपको चाहिए उतने फ्राइ कर लीजे बा की के आप श्टोर करके रखिए जब भी आपको नीड हो जब किसी ने खाने हो तब आप इसे फ्राइ कर सकते हैं बस ऑपड़ में डालते ही ये एकदम से फूल जाते हैं और ली जब आपड़ हमारे तयार हैं अब हम इने ठंडा कर लेंगे एक पर जब आप ओयल से निकालोगे तो आपको ऐसा लगेगा कि पॉपड़ हमारे सौगी हैं यानि कि थोड़े लचीले से हैं तो ये ठंडा होने के बाद बहुत ज़्यादा क्रिस्पी हो जाते हैं तो अब हम इने आपको फ्राइ करके दिखाते हैं अब लीचे पापड हमारे फ्राइ हो चुके हैं मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ आप देखिए कितने ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची से ये पापड बनकर तयार हुए हैं और भी ज़्यादा वीडियो आप देखना चाहते हैं